Hello everyone, welcome back to Sleepy Classes। और आज का सेशन शुरू करने से पहले हम डिस्कस कर लेते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन upsc prelims 2017 का। That was which one of the following is not a feature of Indian federalism. तो इसका आंसर था option number D, that is it is a result of an agreement among the federating units. तो अब हम बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक की, जो कि है local governments, chapter number 8, constitution at work, NCERT class 11 की। ठीक है, तो हम जान लेते हैं कि लोकल बॉडीज़ या लोकल गवर्नमेंट्स होती क्या है। लोकल गवर्नमेंट्स जो है बिल्कुल ही ग्रास रूट लेवल से काम करती हैं, बिल्कुल ही लोगों के साथ जुड़कर काम करती हैं। तो हम पढ़ लेते हैं कि एक विलेज और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे काम करती हैं, सबके साथ मिलजुल के एक बिल्कुल ही बेसिक लेवल स्ट्रक्चर पे काम करती हैं। और this is the closest to common people. सही बात है कि बिल्कुल ही ग्रास रूट लेवल से काम कर रही हैं अगर, तो लोगों के उतने ही करीब होंगी। साथ ही साथ day to day life problems जो हैं लोग अपनी उनके साथ शेयर कर लेते हैं। जैसे कि फर्स्टली उनको अप्रोच करना बहुत ही आसान है, बिल्कुल ही बेसिक लेवल से काम कर रही हैं तो इसी हिसाब से वो closest to the common people हैं। साथ ही साथ डेमोक्रेटिक डिसीजन मेकिंग होता है यहाँ पे। अगेन ये भी डायरेक्ट इलेक्शंस के थ्रू ही बनाई जाती हैं, इसलिए यहाँ पे भी डेमोक्रेसी प्रिवेल करती है, लोगों की रिप्रेजेंटेशन प्रिवेल करती है। और efficient and people friendly administration रहता है यहाँ पे, क्योंकि एज it is state का काम जो है फर्दर डिवाइड कर दिया जाता है और जो काम है एक यूनिफॉर्मिटी के साथ चलता है और एडमिनिस्ट्रेशन जो है और भी एफिशिएंट हो जाता है और पीपल फ्रेंडली है। क्यों? क्योंकि इजी है अप्रोच करना उन्हें। साथ ही साथ कन्वीनियंट टू अप्रोच, वही बात कि आप बिल्कुल ग्रास रूट लेवल से काम कर रहे हैं, बिल्कुल बेसिक लेवल से काम कर रहे हैं, लोगों से डायरेक्टली जाकर मिल रहे हैं, तो आप अप्रोचेबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी अगर बढ़ा देते हैं अपनी, तो लोग भी आकर आपके पास अपनी दुविधाओं को रखते हैं ताकि आप उसे सॉर्ट आउट कर सकें। साथ ही साथ क्विक एंड कॉस्ट इफेक्टिव, क्योंकि जो बिल्कुल बेसिक लेवल की जो ऑप्शन या प्रॉब्लम्स आती हैं हमारे पास, वो अगर उसी टाइम सॉल्व हो जाएं तो उसे नेक्स्ट लेवल पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, या नेक्स्ट लेवल पे भी चले जाती है तो वो एक रिफाइंड तरीके से जाती हैं। इस वजह से ये क्या हो जाता है, क्विक एंड कॉस्ट इफेक्टिव, क्योंकि जो अपर लेवल वाले ऑफिशियल्स हैं या जो गवर्नमेंट है उसका काम कम हो जाता है। साथ ही साथ पर्पसफुल अकाउंटेबिलिटी, क्योंकि आप ग्रास रूट लेवल से उठ के आए हैं, बेसिक लेवल से उठ के आए हैं, लोगों के बीच से ही उठ के आए हैं, तो आपकी अकाउंटेबिलिटी, आपकी जो साथ में उनके रहने सहने वाली बात होती है, तो उनके साथ ही अगर आप रह रहे हैं, उनकी बातें सुन रहे हैं, डे टू डे इंटरेक्शन हो रही है आपकी लोगों के साथ, तो आपकी अकाउंटेबिलिटी जो है वो और भी ज़्यादा ऑल the more बढ़ जाती है। तो इसलिए ये विलेज लोकल गवर्नमेंट जो हम बात करते हैं या लोकल गवर्नमेंट्स की बात करते हैं, ये उसकी डेफिनेशन हुई।
तो अब हम बात कर लेते हैं कुछ हिस्ट्री की। तो जो हमारी लोकल गवर्नमेंट्स हैं वो स्टार्टिंग से ही इंडिया का पार्ट रही हैं। एंशिएंट एंड मेडिवल टाइम्स में भी हमने देखा था कि विलेज पंचायत सिस्टम जो था वो हमेशा से ही प्रेवलेंट रहा है। तो पंचायत सिस्टम क्या है, ये एक लोकल गवर्नमेंट को ही डिनोट करता है हमारे एंशिएंट और मेडिवल टाइम पे भी। तो ब्रिटिश पीरियड में भी ये ऑप्शन को या एक लोकल गवर्नमेंट को लोकल बोर्ड्स के थ्रू इंट्रोड्यूस कर दिया गया था 1882 में बाय लॉर्ड रिपन, जो कि उस टाइम पे इंडिया के वाइसरॉय भी थे। ठीक है, उसके बाद फर्दर मोर इसे प्रमोट किसने किया था, इंडियन नेशनल कांग्रेस ने इस पे जोर डाला, बहुत ही प्रमोट किया। तो वो government of India act of 1919 और government of India act of 1935 में भी इसे कहीं ना कहीं इंक्लूड किया गया था, all the way more to the constitution of India, जहाँ पे इसे ऐड किया गया as a directive principle of state policy. तो अब ये क्वेश्चन भी सबके दिमाग में आता है कि अगर लोकल गवर्नमेंट्स को फर्दर जाके इम्प्लीमेंट करना ही था तो उससे पहले directive principle of state policy क्यों बनाया गया। तो इसके पीछे भी दो रीजंस हैं। पहली चीज़ ये कि इंडिया जो थी पहले एक यूनियन थी, यूनियन बनने से पहले, यूनियन बनने से पहले बहुत सारी प्रिंसली स्टेट्स में डिवाइडेड थी, बहुत सारे छोटे छोटे एरियाज़ में डिवाइडेड थी, जिसे यूनाइट करने के बाद इंडिया को एक कंट्री बनाया गया। वहीं पे अगर आप लोकल अथॉरिटीज़ को या बॉडीज़ के हाथ में पावर दे देते तो उनके पास ये ऑप्शन हो सकती थी कि वो फर्दर मोर आगे सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए थ्रेट रहे, सेंट्रल गवर्नमेंट को आगे कह सकें कि हमें इंडिया का पार्ट नहीं रहना या जो भी है कोई भी ऐसा इशू या इंसर्जेंसी क्रिएट हो सकती थी। साथ ही साथ जो अगर स्टेट्स को अगर हम पावर देते तो वो आगे प्रॉब्लम क्रिएट कर देती, तो इसलिए उसे पहले directive principle of state policy में डाला गया। तो मैंने पहले भी ये चीज़ आपको समझाई है कि directive principle of state policy जो है फर्दर जो है गवर्नमेंट के लिए गाइडलाइंस हैं कि इनके ऊपर बाद में लॉज बनाए जाएं। Similarly directive principles of state policies को अमेंड करते हुए हमारे पास पंचायती राज एक्ट आया, 73rd amendment act जो आया और साथ ही 74th amendment act लाया गया, जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में फर्दर डाल दिए गए। तो अब हम बात करेंगे हिस्ट्री के बारे में। हिस्ट्री में 1989 में पीके थंगन कमेटी जो थी, इन्होंने अपनी रिपोर्ट दी थी लोकल गवर्नमेंट्स को फर्दर इंडिया में इंट्रोड्यूस करने के लिए। तो फाइनली 1992 में दो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स आई, जो कि थी 73rd constitutional amendment, 74th constitutional amendment. 73rd है पंचायती राज जो कि विलेज लेवल पे काम करती है, 74th जो है वो काम करती है हमारी नगर पालिका या अर्बन लोकल गवर्नमेंट के बारे में बात करती है, जिसे एनफोर्स दोनों को कब किया गया, 1993 में।
तो अब हम जान लेते हैं कि 73rd constitutional amendment मतलब पंचायती राज जो है, जो विलेज लेवल पे क्या चीज़ की गई थी। सबसे पहले यहाँ पे 3 टियर सिस्टम जो था वो लागू कर दिया गया था। तो अब हम बात कर लेते हैं 3 टियर स्ट्रक्चर की। यहाँ पे हमने डिस्ट्रिक्ट लेवल में ही एडमिनिस्ट्रेशन को 3 लेवल्स या 3 लेवल्स पे डिवाइड कर दिया, ताकि जो काम है या वर्कलोड है इक्वली डिवाइड हो सके, जो प्रॉब्लम्स हैं एक ही यूनिफॉर्मिटी में सॉल्व किए जा सकें। तो ये 3 लेवल कौन से थे? सबसे बेसिक लेवल पे हमारे पास ग्राम पंचायत या विलेज ग्रुप ऑफ पीपल, वही पंचायती सिस्टम जो था या पंचायत सिस्टम था। साथ ही साथ मिडिल लेवल पे हमारे पास तालुका या मंडल थी। ये सिर्फ और सिर्फ बड़ी जो एरियाज़ हैं उनको कवर करती है, छोटे स्मॉल जो विलेजेस हैं या स्मॉल ब्लॉक्स हैं ये उसके लिए अप्लाई नहीं होता। और बिल्कुल टॉप लेवल पे था हमारे पास ज़िला पंचायत या एंटायर रूरल एरिया जो है डिस्ट्रिक्ट का वो कवर करता है। ये 3 टियर सिस्टम था। साथ ही साथ 73rd amendment ने कंपलसरी कर दिया कि हर एक जो विलेज लेवल पे हमारे पास ग्राम सभा का बैठना या होना बहुत ही ज़रूरी है। इसमें कौन कौन इंक्लूड होता है? इसमें ऑल the adult members जो हैं उस विलेज के, वो सारे के सारे जो रजिस्टर्ड वोटर्स हैं पंचायत एरिया के, वो इसमें इंक्लूड होंगे। तो अब हम बात कर लेते हैं फर्दर कि पंचायती राज में हमारे पास और क्या क्या था। इलेक्शंस की बात करते हैं तो इलेक्शंस में हमने ये देखा है, मैंने आपको पहले ही बता दिया कि डायरेक्ट इलेक्शंस थे, डायरेक्ट डेमोक्रेसी थी, और जो टर्म है इसकी भी 5 इयर्स है और ये डिज़ोल्व हो जाता है तो आप विद इन 6 मंथ्स जो है डिजोल्यूशन के यहाँ पे दोबारा इलेक्शंस करने पड़ेंगे। साथ ही साथ रिजर्वेशन की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे 1/3 रिजर्वेशन जो है ना वो विमेन के लिए है। तो रिजर्वेशन विमेन के लिए जनरल कैटेगरी के लिए ही नहीं है। अगर कोई भी सीट रिजर्व कर दी गई है एससी या एसटीज़ के लिए तो उसके अंदर भी 1/3 रिजर्वेशन जो है विमेन के लिए है। और कुछ सीट्स ऐसी भी हैं जहाँ पे पर्टिकुलरली ये कहा गया है कि एक कैटेगरी यानी कि एससी एसटी या ओबीसीज की ही कोई प्रेसिडेंट होगी या कहीं जो भी है उसी सीट से वहाँ से इलेक्ट होगी, तो पर्टिकुलरली वहाँ पे हमारे पास जो अध्यक्ष बनेंगी या जो रिप्रेजेंटेटिव होंगी वो हमारी रिजर्व कैटेगरी से ही एक विमेन होंगी। तो ट्रांसफ़र ऑफ सब्जेक्ट्स, पंचायती राज में हमें ये पावर दे दी गई विलेजेस को कि जो 29 सब्जेक्ट्स हमारी स्टेट लिस्ट में मेंशन्ड हैं उनमें से जो 29 में से जो कुछ पार्ट्स हैं, जो कुछ पोर्शंस हैं, वो हम विलेजेस को आगे ट्रांसफ़र कर सके। हालांकि कौन सी ऐसी जो हमारे पास लिस्ट में टॉपिक्स हैं जो डिवाइड किए जाएंगे या आगे डेजिग्नेट किए जाएंगे हमारे जो विलेज लेवल पे, वो 11th schedule में स्टेट लेजिस्लेचर की मर्जी के अकॉर्डिंगली ऐड कर दिए जाएंगे। तो अब हम बात करते हैं स्टेट इलेक्शन कमीशन की।
तो जो स्टेट इलेक्शन कमीशन है उसे state government of a particular state है वही बनाती है और ये बिल्कुल ही इंडिपेंडेंट है, ना ही इसका कोई लेना देना नेशनल इलेक्शन कमीशन या इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से है, ये बिल्कुल ही इंडिपेंडेंटली काम करती है। तो पहले जो विलेज लेवल पे या हमारे लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन होते थे विलेज लेवल पे, वो स्टेट गवर्नमेंट ही कराती थी, बट जब स्टेट इलेक्शन कमीशंस बनाए गए उसके बाद ये सारा का सारा काम उन्हें दे दिया गया ताकि एक अनबायस्ड वे में इलेक्शंस कराए जा सके। साथ ही साथ स्टेट फाइनेंस कमीशन, ये भी स्टेट का फाइनेंस कमीशन होता है, इंडिपेंडेंट होता है। इसका काम ये है कि स्टेट और विलेजेस में या स्टेट में अर्बन या विलेज एरिया में किस हिसाब से हमारे जो रेवेन्यू की डिस्ट्रीब्यूशन होनी है वही सब ये सब हमें बताता है। तो अब हम बात कर लेंगे 74th constitutional amendment की, जो कि एक तरह से रेप्लिका ही है 73rd constitutional amendment की, बट एक यही फ़र्क है कि जो 73rd amendment है वो हमारे विलेजेस को डिनोट करती है, 74th amendment जो है हमारी नगर पालिका या म्यूनिसिपैलिटीज़ को डिनोट करती है। तो इसमें जो सिमिलैरिटीज़ रही हैं वो ये है कि डायरेक्ट इलेक्शंस अगेन 5 ईयर का जो डायरेक्ट इलेक्शन टेन्योर कंप्लीट होने के बाद विद इन 6 मंथ्स जो है री इलेक्शन कराना ज़रूरी है। साथ ही साथ रिजर्वेशन 1/3 वीमेन के लिए और साथ ही साथ जो कोई भी कोई ऐसी कॉन्स्टिट्यूएंसीज जो मार्क्ड है सिर्फ और सिर्फ वीमेन के लिए ही है, जहाँ से वो सिर्फ वीमेन ही खड़ी हो सकती हैं। ट्रांसफ़र ऑफ सब्जेक्ट्स अगेन कि जो भी 29 टॉपिक्स या लिस्ट में दिए गए हैं हमारे स्टेट के, वो फर्दर जो है ट्रांसफ़र कर दिए गए हैं 11th schedule में, जहाँ पे हमारी नगर पालिका उसके बेसिस पे लॉज बना सके, काम कर सके। साथ ही साथ स्टेट इलेक्शन कमीशन ही यहाँ पे भी इलेक्शंस कराता है और इसका स्टेट इलेक्शन कमीशन का कोई नेशनल लेवल पे या नेशनल इलेक्शन कमीशन जो है हमारा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, उससे कोई लेना देना नहीं है और स्टेट जो गवर्नमेंट है उसने भी इसे सेटल किया है, बट स्टेट गवर्नमेंट का इसमें कोई वर्किंग में इंडिपेंडेंट काम करता है वो उसको कोई लेना देना नहीं है। साथ ही साथ स्टेट फाइनेंस कमीशन की अगर हम बात करें तो गवर्नमेंट जो है स्टेट की वही बनाती है, स्टेट गवर्नमेंट का जो हमारा स्टेट फाइनेंस कमीशन जिसे हम कहते हैं वही स्टेट गवर्नमेंट बनाती है और फर्दर वो भी रेवेन्यू डिसाइड करती है कि रूरल और अर्बन एरियाज़ में किस हिसाब से फर्दर डिवाइड किए जाएंगे। तो अब हम बात कर लेते हैं बेनिफिट्स की। तो पंचायती राज एक्ट या फिर हम 74th amendment act जो नगर पालिका को लेके बनाए गए उसके क्या बेनिफिट हुए। सबसे पहले यूनिफॉर्मिटी ऑफ सिस्टम, जो सारा का सारा काम सिर्फ और सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट को संभालना होता था वो फर्दर डिवाइड हो गया और एक यूनिफॉर्म सिस्टम बन गया, एक डेलीगेटेड अथॉरिटी बन गई, डेलीगेट कर दिया गया काम को, आगे जो है डिस्ट्रीब्यूट कर दिया काम को, इससे एक एफिशिएंसी बढ़ गई, जिस वजह से एक यूनिफॉर्मिटी आ गई, एफिशिएंसी बढ़ गई। साथ ही साथ विमेन को बहुत ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन मिली क्योंकि उनकी जो है रिजर्वेशन है, कुछ एरियाज जो हैं उन्हीं के लिए एक्सक्लूसिवली जो है रिजर्व कर दिए गए हैं। साथ ही साथ SC STs को भी आगे आने का मौका मिला, उनको भी बाय मीन्स ऑफ रिजर्वेशन। साथ ही साथ जो सब्जेक्ट्स थे या ऑल the more power हम कह सकते हैं वो भी डिवाइड हो गई और पावर जो डिवाइड होने के बाद है हमारा जो वर्किंग है वो और भी एफिशिएंट हो गई।
तो अब हम बात करेंगे upsc में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो कि है local self government can be best explained as an exercise in. Next video में मिलेंगे इसके आंसर के साथ, तब तक keep studying and keep supporting. Thank you so much.